नमस्कार सभी को, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे। सबसे पहले आप सबको धनतेरस की, छोटी दीपावली की और दिवाली की ढेर सारी शुभकामनाएँ। तो आज एक नई शिक्षण योजना के साथ मैं सुझा Sudha Goswami आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ और आने वाले पर्व की ढेर सारी शुभकामना देती हूँ। और आप सबसे विनम्र अनुरोध करती हूँ, प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। मेरी जब भी वीडियो मैं डाउनलोड कर अपलोड करूँ तो आप लोगों तक पहुँचे। और इस तरह के बहुत से वीडियो और टीचिंग प्लान और बहुत ही नई तरह की शिक्षण की तकनीक आपको मिलेगी। तो चलिए आज की शिक्षण योजना की तरफ चलते हैं। आज की शिक्षण योजना है कक्षा एक कलरव। तो चलते हैं और पाठ का नाम है दादाजी। तो सबसे पहले शिक्षण योजना, फिर चार कॉलम, दिनांक, कक्षा, विषय और समय। इसके बाद आ जाएगा लर्निंग आउटकम। बच्चे परिवेशी पेड़ पौधों को पहचानते हैं, बच्चे पेड़ पौधों की देखभाल में सहयोग करते हैं, वह पेड़ लगाते हैं। बहुत छोटे बच्चे हैं तो उनसे यही उम्मीद की जा सकती है। उसके बाद प्रकरण आ जाएगा, पाठ का नाम दादाजी। फिर सीखने सिखाने की सामग्री, आसपास के पेड़ पौधे, चित्र, दीक्षा ऐप, फ्लैश कार्ड, कविता, कहानी आदि। सीखने सिखाने की गतिविधियाँ। अब फिर उसी तरह चार कॉलम बन जाएँगे, क्रम संख्या, चरण, समय, अवलोकन का तरीका। शिक्षण के आरंभ में शिक्षिका एक छोटा सा गेंदे का पौधा दिखाकर पूछेंगी किसका पौधा है। तो ग्रामीण परिवेश में सरलता से गेंदे का पौधा कहीं भी मिल जाता है, दिख जाता है, तो बच्चे सरलता से उसको पहचान लेंगे और बताएँगे गेंदे का। अच्छा, आप लोग कुछ और पेड़ पौधों के नाम बताइए। तो बच्चे जो भी परिवेशी पेड़ पौधे हैं जो जिनसे वो परिचित है, जैसे आम, नीम, अमरूद, गुलाब, तो इसके नाम बता सकते हैं। अच्छा प्यारे बच्चों, पेड़ पौधों से हमें क्या क्या मिलता है? तो कोई न कोई बच्चे बताएँगे कि हमें फल, फूल, लकड़ी, ये सारी चीज़ें पेड़ पौधों से मिलती हैं। तो शिक्षिका पूछेंगे क्या हमें पेड़ पौधे लगाने चाहिए? तो बच्चे ज़रूर कहेंगे कि हाँ, हमें पेड़ पौधे लगाने चाहिए क्योंकि वो बहुत उपयोगी होते हैं। इसके बाद शिक्षण के मध्य, बच्चों पेड़ पौधे हमारे बहुत अच्छे दोस्त होते हैं। ये हमें स्वादिष्ट फल, सुंदर फूल, कीमती लकड़ी, छाया, शुद्ध हवा और बहुत कुछ देते हैं। तो आज हम लोग पेड़ पौधों के बारे में और जानेंगे।
शिक्षिका पाठ का सस्वर वाचन करेंगी और बच्चों को सरलता से पाठ को समझाएँगी। उचित चित्र व टेलम का प्रयोग करेंगी। दीक्षा ऐप पर उपलब्ध सामग्री भी दिखाएँगी। शिक्षण के बाद शिक्षिका बच्चों को कुछ सरल प्रश्न पूछेंगी। क्या आपने कोई पौधा लगाया है? तो बच्चे अगर लगाए होंगे तो ज़रूर बताएँगे। आपका मनपसंद फल कौन सा है? ऐसे बहुत ही सरल से कक्षा एक के बच्चे हैं तो उनके हिसाब से इस तरह के सरल प्रश्न वो पूछेंगे। गतिविधि। शिक्षिका कुछ बच्चों को आम, अमरूद, नीम, कटहल, गुलाब आदि के पौधे बनाएँगी और अपने बारे में जो भी वो जानते हैं अपने शब्दों में बताने के लिए कहेंगी। गतिविधि दो। बच्चों को गोल घेरे में एकत्र कर स्वरचित कविता के माध्यम से बच्चों को पेड़ पौधों की उपयोगिता वो बताएँगी। शिक्षिका बच्चों को, अब आते हैं गृह कार्य की तरफ़। शिक्षिका बच्चों को एक पौधा लगाकर आने को कहेंगी और उसकी प्रतिदिन देखभाल करने को कहेंगी। आगामी कार्य योजना। शिक्षिका बच्चों को पेड़ पौधों की आवश्यकता और महत्व से पूर्ण परिचित कराने की कार्य योजना बनाएँगी। अब आते हैं श्यामपट्ट कार्य की तरफ़। कक्षा एक के बच्चे हैं तो जितना श्यामपट्ट कार्य चित्रों के माध्यम से किया जाए उतना ही अच्छा है। तो यहाँ पे जिन यहाँ पे मैंने कुछ सैम्पल कार्य पे फल बनाए हैं और बच्चों को पहचानना होगा कि ये कौन से फल हैं। जैसे यहाँ पे आम बनाया है, केला बनाया है, सेब बनाया इस तरह के और भी फलों के चित्र, सब्जियों के चित्र बना करके उनसे पूछेंगे कि ये क्या है, इनके नाम बताइए। तो ये है हमारा श्यामपट्ट कार्य। अब आते हैं बाल कविता की तरफ़, जो रोचक गतिविधि, स्वरचित कविता, इसका शीर्षक है पेड़ पौधे। आम, अमरूद, केला, सेब, फल तुम खूब खाओ, मूली, गाजर, पालक, टमाटर, सब्ज़ियाँ भी रोज खाओ। ताकतवर ये तुम्हें बनाते, रोगों को दूर भगाते। फल सब्ज़ियाँ हमें पौधे देते, फल सब्ज़ियाँ हमें पेड़ पौधे देते, हमसे कुछ नहीं है लेते। हम मिलकर पेड़ लगाएँ, धरती को हरा भरा बनाएँ। तो ये कविता कक्षा एक के बच्चों के हिसाब से बहुत सही रहेगी कि वो उनको जो हमें समझाना है कि उन्हें फल और सब्ज़ियाँ खानी है और ये फल सब्ज़ियाँ हमें कहाँ से मिलती है, पेड़ों से, तो हमें पेड़ों की देखभाल भी करनी चाहिए। तो इस छोटी सी कविता के माध्यम से हम उन तक ये बात पहुँचाने का प्रयास करेंगे। तो चलिए एक बार पुनः सारी शिक्षण योजना आपको दिखा देते हैं।
तो ये थी शिक्षण योजना, कक्षा एक, पाठ का नाम दादाजी कलरव। उम्मीद है आप सबको अच्छी लगेगी। यदि कोई सुझाव सुझाव हो तो ज़रूर बताइएगा, उसमें हम सुधार करने का प्रयास करेंगे। और पुनः एक बार आप सबसे निवेदन है, प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे और मेरा उत्साहवर्धन करिए। इसी के साथ एक बार पुनः त्योहारों की ढेर सारी शुभकामनाएँ। बहुत बहुत धन्यवाद।